हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ की हिंदी का पाठ, शिवाजी का सच्चा स्वरूप। सबसे पहले हम इस पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे, उसके बाद हम इस पाठ का अभ्यास और फिर कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी देखेंगे। पहले है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो पंक्तियों में दीजिए। सबसे पहला प्रश्न, शिवाजी कौन थे? तो आप सभी जानते हो कि वो मराठा वीर थे। तो इसको लिखेंगे, शिवाजी एक प्रसिद्ध मराठा वीर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोरोपंत कौन था? तो उत्तर आएगा, मोरोपंत एक पेशवा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आवाजी सोनदेव कौन था? तो जो आवाजी सोनदेव था वो शिवाजी का सेनापति था। तो इसको लिखो, आवाजी सोनदेव शिवाजी का एक सेनापति था। नेक्स्ट है, शिवाजी के सच्चा स्वरूप को दर्शाती इस पाठ की घटना किस समय की है? मीन्स कि जिस घटना के ऊपर सारा पाठ घूम रहा है वो कब कब की है, किस समय की है? तो इसका उत्तर आएगा, इस पाठ की घटना सन सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी की है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, मोरोपंत शिवाजी को आकर क्या शुभ समाचार देता है? तो उत्तर लिखेंगे, मोरोपंत शिवाजी को आकर ये शुभ सूचना देता है कि सेनापति आवाजी सोनदेव ने कल्याण प्रांत को जीत कर वहाँ का सारा खजाना लूट कर आ गए हैं। ठीक है, कौन से प्रांत को लूटा था? कल्याण प्रांत को लूटा था और उसका सारा खजाना लूट कर वो ले आए थे। ठीक है, ये जो सूचना है वो शिवाजी को मोरोपंत देता है। नेक्स्ट है, आवाजी सोनदेव ने शिवाजी को सबसे बड़े तोहफे के बारे में क्या बताया? अब जो सेनापति है उसने क्या बताया? उत्तर लिखेंगे, आवाजी सोनदेव ने शिवाजी को बताया कि सबसे बड़े तोहफे के रूप में वह कल्याण सूबेदार अहमद की पुत्र वधू को बंद करके लाया है। पुत्र वधू होती है पुत्र की बीवी, मीन्स की, ठीक है, पुत्र वधू होती है पुत्र की बीवी। तो क्या था, जो कल्याण का सूबेदार था, सूबेदार का क्या नाम है? अहमद। अहमद की पुत्र वधू को बंद करके लाया था वो। नेक्स्ट है, शिवाजी की प्रसन्नता एकाएक लुप्त क्यों हो गई? तो इसका उत्तर आएगा, अहमद की पुत्र वधू को सेनापति लेकर आया था, ये सुनकर शिवाजी की प्रसन्नता लुप्त हो गई। उन्हें अपने सेनापति के कार्य पर लज्जा आई है, लज्जा आई थी।
नेक्स्ट है, शिवाजी ने सूबेदार की पुत्र वधू की सुरक्षा करते हुए उसे क्या आश्वासन दिया? इसका उत्तर आएगा, शिवाजी ने उसे आश्वासन दिया कि उसे आराम, इज्जत, हिफाजत और खबरदारी के साथ उसके शोहर के पास बिना देरी के पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है, क्या कहा था कि उसको आराम से, इज्जत के साथ, बड़ी हिफाजत के साथ, ठीक है, उसके शोहर के पास बिना देरी के पहुंचा दिया जाएगा। अब नेक्स्ट है, शिवाजी पर स्त्री को किसके समान मानते थे? तो जो शिवाजी थे वो पर स्त्री मतलब कि जो दूसरी किसी की स्त्री हो उसको किसके समान मानते थे? वो माता के समान मानते थे। इसको लिखेंगे, शिवाजी पर स्त्री को माता के समान मानते थे। नेक्स्ट है, शिवाजी ने अंत में क्या घोषणा की? तो इसका उत्तर लिखेंगे, शिवाजी ने अंत में घोषणा की कि यदि कोई भविष्य में ऐसा करेगा तो उसका सिर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। क्या घोषणा की थी? कि अगर फिर से किसी ने ऐसा किया तो उसका जो सिर है धड़ से अलग कर दिया जाएगा। कौन सा कार्य नहीं करना है? मीन्स कि जो हारे हुए, जो हमारे शत्रु की किसी की भी जो नारी है, उनकी जो माँ है, कोई बहन है, उसको उठाकर नहीं लेकर आना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन या चार पंक्तियों में दीजिए। सबसे पहला प्रश्न, शिवाजी ने अपने सेनापति की गलती पर सूबेदार की पुत्र वधू से किस प्रकार माफ़ी मांगी? तो इसका उत्तर आएगा, शिवाजी ने कहा कि माँ, शिवा अपने सेनापति की इस हरकत पर आपको माफ, आपसे माफ़ी मांगता है। आप एक माँ के समान पूजनीय हैं। यदि मेरी माँ आप जैसी सुंदर होती तो मैं भी सुंदर होता। मैं आपकी सुंदरता का हिंदू विधु, हिंदू विधि से पूजन करना चाहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी ने अपने सेनापति को किस प्रकार डांट फटकार लगाई? इसका उत्तर आएगा, शिवाजी ने सेनापति को फटकारते हुए कहा कि उसने ऐसा घृणित काम किया है जो शायद क्षमा नहीं किया जा सकता। तुम शिवा को नज़दीक से जानते थे, फिर भी ऐसा दुस्साहस किया। शिवा ने आज तक किसी मस्जिद की दीवार में बाल के बराबर दरार नहीं आने दी, सदा कुरान का सम्मान किया। नेक्स्ट है, शिवाजी किस तरह सच्चे स्वराज्य की स्थापना करना चाहते थे? तो इसका उत्तर आएगा, शिवाजी ऐसे सच्चे स्वराज्य की स्थापना करना चाहते थे जहां सुख शांति एवं भाईचारा हो, जहां पर स्त्री का भी माँ के जैसा सम्मान हो, हिंदू मुस्लिम सभी सम्मान हो, मंदिर मस्जिद दोनों का सम्मान हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी शील अर्थात सच्चरित्र को जीवन का अवश्य अंग क्यों मानते थे? तो इसका उत्तर आएगा, शिवाजी शील अर्थात सच्चरित्र को जीवन का अवश्य अंग इसलिए मानते थे क्योंकि शील जीवन का मूल्य आधार है। इसी से जीवन महान बनता है। बिना शील के हम लुटेरों, डाकुओं के समान हैं। इसके बिना जीवन से मृत्यु तथा विजय विजय से पराजय कहीं ज़्यादा श्रेष्ठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर छः या सात पंक्तियों में दीजिए। सबसे पहला प्रश्न, शिव शिवाजी का सच्चा स्वरूप पाठ के आधार पर शिवाजी का चरित्र चित्रण कीजिए। उत्तर में लिखेंगे, शिवाजी के चरित्र की निम्नलिखित निम्नलिखित विशेषताएं हैं। सबसे पहली विशेषता थी कि वो वीर थे। इसको लिखेंगे, शिवाजी एक प्रसिद्ध मराठा वीर थे। उनकी वीरता चारों तरफ बहुत प्रसिद्ध थी। उन्होंने अपनी वीरता के बल पर अनेक विदेशी आक्रमणकारियों से लोहा लिया और उन्हें खदेड़ दिया। नेक्स्ट है चरित्रवान। तो इसमें लिखेंगे, शिवाजी एक महान चरित्रवान राजा थे। उनकी शीलता बहुत प्रसिद्ध थी। उन्होंने कभी भी किसी स्त्री को नहीं सताया था, जहाँ तक कि वह मुस्लिम स्त्रियों को भी पूजनीय मानते थे। नेक्स्ट है नारी का सम्मान करने वाले। शिवाजी नारी का पूरा सम्मान करते थे। वह पर स्त्री को अपनी माँ के समान पूज्य मानते थे। इसीलिए उन्होंने कल्याण सूबेदार अहमद की पुत्र वधू को सेनापति द्वारा जीतने के बाद भी सम्मान सहित क्षमा मांगकर वापस भिजवा दिया था। नेक्स्ट है साहसी। शिवाजी एक साहसी वीर थे। उनमें साहस कूट कूट कर भरा था। इसी साहस के बल पर उन्होंने अनेक आतंकियों को मार भगाया था। लास्ट पॉइंट आएगा, सभी धर्मों का सम्मान करने वाले। शिवाजी सभी धर्म का आदर करते थे। उनका मानना था कि सभी धर्म श्रेष्ठ और पूजनीय होते हैं। वे मुस्लिम धर्म का पूर्ण रूप से सम्मान करते थे और किसी भी स्थिति में उसका निरादर करने की बात सोचते तक नहीं थे। तो ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ सकता है, तो हम इसके पॉइंट्स देख लेते हैं। सबसे पहला क्या है, वो वीर थे। दूसरा, वो चरित्रवान थे। तीसरा, वो नारी का सम्मान करने वाले थे। चौथा, वो साहसी थे और लास्ट में सभी धर्मों का सम्मान करने वाले थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इस पाठ से आपको क्या शिक्षा मिलती है? तो इसका उत्तर आएगा, इस पाठ से हमें ये शिक्षा मिलती है कि पर स्त्री को सदा माँ के समान पूजनीय समझना चाहिए, उसका सदा आदर करना चाहिए, कभी भी वीरता का घमंड नहीं करना चाहिए, धैर्यवान एवं चरित्रवान बनना चाहिए, दूसरों का सदा सम्मान करना चाहिए, सभी धर्म धर्मों एवं लोगों को समान भाव से देखना चाहिए। ठीक है। नेक्स्ट है, शिवाजी का सच्चा स्वरूप एकांगी के नाम की सार्थकता अपने शब्दों में लिखिए। इसका उत्तर आएगा, इस एकांगी में लेखक ने शिवाजी की अपराज्य शक्ति, शौर्य का चित्रण किया है। उन्होंने विदेशी अत्याचारों से निरंतर लोहा लिया, देश की शक्तियों को संगठित कर हिंदू स्वराज्य की स्थापना की, जो धर्मनिरपेक्ष था। उनका स्वराज्य मानव मूल्यों की आधारशिला पर टिका हुआ था, जिसमें प्रत्येक नागरिक को सम्मानपूर्व सम्मानपूर्व जीवन पा जीवन पायनपन के अदा अधिकार प्राप्त थे। शिवाजी शीलवान और चरित्रवान पुरुष थे। उनमें राजगद्दी का कोई अपमान नहीं था। वे नारी जाति का पूर्ण सम्मान करते थे। शत्रु पत्नी उन्हें माँ माँ से भी अधिक वंदनीय थी। वंदनीय मीन्स पूजनीय थी। यही कारण है कि सेनापति द्वारा शत्रु पत्नी को बंदी बनाकर लाने पर वह उनसे क्षमा याचना की थी तथा उन्हें सकुशल पति के पास भेजने का आश्वासन दिया था। उनका मानना था कि शिवा में शील होना अवश्य था, क्योंकि उनमें शील होने पर ही सेनापति तथा सरदारों में शील हो सकता था। बिना सच्चरित्र के लुटेरों, डाकुओं और हम में कोई अंतर नहीं। ऐसी अवस्था में जीवन से मृत्यु तथा विजय से पराजय कहीं ज़्यादा श्रेष्ठ थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एकांगी का ये नाम बिल्कुल सार्थक है। इस आंसर में हमने जितनी भी हम जो भी हमारी एकांगी का जो निचोड़ है वो हमने सारा लिखना है, ठीक है। आपको जो लाइनें याद रहेंगी आप उनमें ज़रूर लिखना। मीन्स कि ये जो एकांगी है वो हमें पॉजिटिव मीन्स की थॉट्स जो पॉजिटिव हमें बनाने के लिए है कि हम पॉजिटिव सोचें और अच्छे राहों में जाएं, ठीक है। तो आपने जो भी आपको इसमें अच्छी बातें लगी हैं एकांगी में, आपने वो सारी लिख देनी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। पहली पंक्ति है, आवाजी क्या तुम मेरी परीक्षा लेना चाहते थे, इसलिए तो तुमने ये कार्य किया।
तो इसका उत्तर आएगा, जब आवाजी कल्याण के सूबेदार अहमद की पुत्र वधू को बंदी बनाकर शिवाजी के सामने लाया तो शिवाजी ने उसको फटकार लगाई कि क्या वह उसकी परीक्षा लेना चाहता था, शायद इसीलिए तुमने ये कार्य किया है। ठीक है, नेक्स्ट है, पेशवा जी ये मेरे मेरे एक सेनापति ने, मेरे एक सेनापति ने क्या क्या कर डाला। लज्जा से मेरा सिर आज पृथ्वी में नहीं पताल में घुसा जाता है, घुसा जाता है। इस पाप का ना जाने मुझे कैसा कैसा प्रायश्चित करना पड़ेगा। तो इन लाइन इन लाइनों का आश्चर्य है, शिवाजी अपने सेनापति द्वारा किए गए घृणित कार्य से बहुत लज्जित हुए। वह अंदर ही अंदर क्षमा याचना करते हैं कि पर स्त्री को बंदी बनाने का घृणित कार्य उनके सेनापति ने किया है, उससे सेनापति ने कैसा लज्जापूर्ण कार्य कर डाला। आज लज्जा से मेरा सिर पृथ्वी में नहीं बल्कि पताल में धंसा जाता है। इस पाप का ना जाने मुझे क्या प्रायश्चित करना पड़ेगा। अब नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों को शब्दों को शुद्ध करके लिखिए। आप इन शब्दों को अच्छे से देख लीजिए, एग्ज़ाम में जब आएंगे तो आपको झट से पता चल जाएगा कि इनको सही करके कैसे लिखना है। जैसे दलान है, सुसज्जित है, वेशभूषा, घबराहट, हिंदू, मस्जिद, श्रेयस्कर, सेनापति, उपस्थित, मुस्कुराना, खूबसूरती, स्वराज्य, घृणित, प्रायश्चित। ठीक है, अब नेक्स्ट है, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ समझकर उन्हें वाक्यों में प्रयुक्त कीजिए। सबसे पहला मुहावरा है ब्रिकेट चढ़ना, मीन्स क्रोध आना। इसका हम वाक्य बनाएंगे, दुर्योधन को दुर्योधन को देखकर अर्जुन की ब्रिकेट चढ़ गई, मीन्स कि उसको क्रोध आ गया अर्जुन को। नेक्स्ट है, नीचे का होंठ ऊपर के दांतों के नीचे आना। ठीक है, इसका अर्थ है क्रोध आना। दुश्मन को देखकर सिपाही का नीचे का होंठ ऊपर के दांतों के नीचे आ गया। नेक्स्ट आएगा सिर पर चढ़ना, जिसका अर्थ है सम्मान करना, सॉरी सिर पर चढ़ाना, जिसका अर्थ है सम्मान करना। इसका वाक्य बनेगा, प्रताप से सभी प्रेम करते हैं, इसीलिए वह सबके सिर चढ़ा रहता है। नेक्स्ट है बाल बराबर दरार ना आने देना, जिसका अर्थ है समानता रखना। वाक्य बनेगा, शिवाजी ने कभी भी मस्जिदों में बाल बराबर दरार नहीं आने दी।
अब नेक्स्ट बच्चों आपका जो वो चैप्टर है जहाँ पर ख़त्म होता है, लेकिन हम कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देखेंगे जो एक नंबर में आपको आ सकते हैं। तो अगर आप चाहो तो इनको सुन सकते हो, अगर नहीं तो वीडियो इधर ही बंद कर सकते हो। जो सुनना चाहते हैं उनके लिए है। प्रश्न फर्स्ट, शिवाजी का सच्चा स्वरूप एकांगी किसकी रचना है? तो इसका उत्तर है सेठ गोविंद दास की। सेकंड क्वेश्चन आएगा, शिवाजी के लिए शत्रु की पत्नी कैसी है? तो उत्तर आएगा, माँ से भी अधिक वंदनीय है। नेक्स्ट, सेनापति आवाजी सोनदेव कहाँ का खजाना लूट कर लाए हैं? तो उत्तर आएगा कल्याण प्रांत का। नेक्स्ट है, शिवाजी का सच्चा स्वरूप एकांगी में किस स्थान और समय की घटना का वर्णन है? उत्तर है रायगढ़, रायगढ़ दुर्ग के एक प्लान में सन उन्नीस सौ अठाठ ईस्वी की संध्या का। नेक्स्ट है, पेशवा का क्या नाम है? पेशवा का नाम है मोरोपंत। नेक्स्ट है, श्रीमंत सरकार शिवाजी को कौन संबोधित करता है? तो इसका उत्तर आएगा पेशवा मोरोपंत और आवाजी सोनदेव सेनापति। नेक्स्ट है, अहमद की पुत्रवधू को, पुत्रवधू को मोरोपंत ने बंदी बनाया था। तो ये गलत है, उसकी पुत्रवधू को मोरोपंत ने बंदी नहीं बनाया था। नेक्स्ट है, अहमद की पुत्रवधू की आंखों में आंसू छलछला आए, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, मोरोपंत शिवाजी की परिवर्तित मुद्रा देखकर घबरा सा जाता है, तो ये गलत है। नेक्स्ट है, मैं माँ आपको आराम, इज्जत, हिफाजत और खबरदारी के साथ आपके शोहर के पास पहुंचा दिया जाएगा, ये बात भी सही है। नेक्स्ट है, आवाजी तुमने ऐसा डैश किया है जो डैश क्षमा नहीं किया जा सकता। इसकी फीलिंग्स पढ़ेंगे हम। इसका उत्तर आएगा, आवाजी तुमने ऐसा काम किया है जो कदाचित क्षमा नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है, तब तो ये डैश, ये डैश घृणित डैश है। तो इसका उत्तर है, तब तो ये रक्तपात, ये लूट मार घृणित कृत्य है। नेक्स्ट है, मसनद के सहारे शिवाजी किस आसन में बैठे थे? तो कौन सा आसन था वो? वीरासन। नेक्स्ट है, आवाजी सोनदेव शिवाजी का क्या है? तो आवाजी सोनदेव वो शिवाजी का सेनापति था। नेक्स्ट है, द्वार पर शत्रुओं से सुसज्जित कितने मालवी रक्षक खड़े हैं? तो कितने हैं? दो।
नेक्स्ट है, लज्जा से मेरा सिर आज पृथ्वी में नहीं पताल में घुसा जाता है, कथन किसका है? तो ये कथन था शिवाजी का। तो इसके साथ ही हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।